आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार सरोसमत्ती से विधायकों की ने योगी को प्रण नेता चुना सुरे स्खन्ना ने रखा था योगी के नाम का प्रस्ताव बड़ी खबर जो एक पचारिकता थी योगी आदितिनात के नेता चुने चाने की विधान मंडल के वो चुने हो चुका है लोग भवन में हुई सुबैठक में योगी आदितिनात को विधान मंडल का नेता चुना जा चुका है सरोसमत्ती के साथ विधायक दल का नेता योगी आदितिनात को चुना जा चुका है वही है प्रस्ताव सुरेश खन्ना ने रखा था योगिया दितिनात का शपद ग्रहड समारों कल है आज उन्हें विधान मंडल दल का नेता चुना जा चुका है लोगपवन में बैठक हुई है सरसमत्ती से विधायकों ने योगिया दितिनात को नेता चुना सुरेश खन्ना ने रखा ता प्रस्ताव वही इस वही इस बैठक में कई बड़े चहरे भी मौझूद थे ग्रह मंद्री अमिर्शाह के साथ साथ दोनों डिपटी सीम भी मौझूद थे इस बैठक में के एहम फैसले में मुख्यमंद्री योगिया दितिनात को विधान मंडल दल का नेता चुना जा चुका है अब मुख्यमंद्री योगिया दितिनात के रूप में वो कल शपत लेंगे कैति हासिक जीत का शपत करेट समारो कल होगा 272 विधायकों ने अपनी जो सेहमती है वो योगिया दितनात को दे दी है और साथी साथ जो छोटे चेत्रिय दल है अपना दल निशाद पार्टी सभी ने अपनी सेहमती दी है नेता चुना है योगिया दितनात को विधायक दल का नेता सर्व समती के साथ योगिया दितनात चुने जाच चुके है कई बड़े चेहरे भी मौजूद रहे इस मीटिंग के दोरान लोगपवन में यह मीटिंग हुई इस मीटिंग में सभी विधायकों ने अपना समर्थन दिया केशव प्रशाद मौर दिनेश शर्मा वही कई और कई बड़े चहरे भी इस मीटिंग में मौजूद रहे 273 वधायकों का समर्थन पत्र राजपाल को शौपा सरकार बनाने का दावा पेश किया गया है सभी सहयोगी दल के नेता भी राजपाल को मिलने पहुचे 273 वधायकों का समर्थन पत्र सौप दिया गया है सरकार बनाने का दावा पेश किया जा चुका है राजपाल से बीजपी वसहयोगी दल के नेता भी मिले योगी सरकार 2.0 का आगाज हो चुका है और लगातार दूसरी बार यूपी में बीजपी की सरकार बनने जा रही है विधान सबाच चिनाव में भारतिय जनता पार्टी को प्रचंड बहुमत मिलने के बाद 37 साल बाद प्रदेश में किसी एक दल की सरकार की लगातार दूसरी बार ताजपोशी होगी बीजपी कारेकाल में कोर कमिटी की बैठक के बाद योगी आदितिनाथ और अमित शा लोग भवन में हुए विधायक दल की बैठक में शामिल हुए और बैठक में योगी आदितिनाथ को विधायक दल का नेता चुना गया है ग्रेह मंत्री अमिच शाह ने योगी आदितिनात के नाम का एलान किया आई आपको सुनाते हैं विधायक दल की बैठक के बाद योगी आदितिनात और ग्रेह मंत्री अमिच शाह ने अपने संबोधन में क्या कहा है कि बारती जंता पार्टी के अन्य सम्मानित प्रदादिकारी और उपस्तित भाईयों पेहनों कि मैं सबसे पहले कि आदमी प्रभान मंत्री जी का अपने केंद्रिय प्रवेक्षट मानिये ग्रह मंत्री जी का सव प्रवेक्षट और पुरी पार्टी का हिर्दे से आभार द्यत्य करता हूँ उत्तर प्रदेश विदान सबा का एक नया इतियास लिखने के अक्षण इसी सबागार के अंदर भूरा 25 सालों से कभी भी एक पार्टी को दुसरी बार पूर्ण बहुमत नहीं मिला है भारत्य जनता पार्टी अके लिए कैसी पार्टी है जितने दोने बार दो पिहाई से ज्यादा बहुमत के साथ जनता का समचन हास्री किया हम सब के लिए आनन का विशह है कि भारत्य जनता पार्टी के नेता स्री योबी आदिते नाच्जी को उत्त पदेश की जनता ने दूसरी बार मिल्क्त नंपूर्ण बहुमत के लिए का पार्टी जनता पार्टी के पेश किया गया है वधान मंडल का नेता चुने जाने के बाद अब सरकार बनाने का दावा पेश किया जा चुका है राज़पाल से बीजपी वस्योगी दल के नेता मिलने पहुँचे 273 विधायकों का समर्थन पद्र राज़पाल को सौपा जा चुका है सरकार बनाने का दावा भार्ती जनता पार्टी द्वारा पेश किया जा चुका है राजभवन पहुच कर यह दावा पेश किया जा चुका है 270 विधायकों ने अपना समर्थन सौब दिया है वही कल शौपत ग्रहड समारो होना है वही राजवपाल से मिलने बीजबी वस सहयोगी दल के नेता पहुचे हुए थे करें के लिए समवादाता गौरश वास्तों हमारे साथ जुड़ चुके हैं गौरव विधान मंडल का नेता चुना जा चुका है राजवपाल के सामने जो दावा है वो पेश किया जा चुका है सरकार बनाने का आगे क्या कुछ अपडेट है पूरी हो गई है आप कुछी दियर में मुकवंत्री होगी आजना जो कारवाग मुकवंत्री उत्पडेश के वो अननिवें पार्टर जो कि राजवपाल उत्पडेश के उन्सें बिलेंगे और और अप्चारिक जो है ब्युस्था जो हाँ प्रिया है वो पूरी की जाएग हालाकि जो भी पिस्टावग दल था पिस्टावग दल ने तो तेसा विडायकों का जो समर्गर पक्त होता है एक जो लिखिस होता है वहां पर राजवपाल को स्वाप दिया है और राजवपाल ने सी रूप से अब नवता देंगी उत्परिस के जो कारवाग मुकुत्री य जो सहयोगी दल और बीजिपी के नेता पहुचे हुए थे राजवपाल से मुलाकात करने उनमें कौन-कौन से चेहरे शामिल थे गौरफ बड़े-बड़े चेहरों की बात करें तो जो भी अगर पिस्टावग दल की बात करें तो सुरुष खंदा थे जो की रजवादर से इसके अलाबा जो आपके नंगोपाल नंदी थे अमेस्टाय थे और जो तमाम बड़े-बड़े नेटा रहें वाजिंदा पार्टी में वो भी स्करकम में रहे थे और राजवपाल बेड़ की थी वो राजवपाल अन्दी बेन पार्टर को सुफ दिया था अब क्या कुछ प्रक्रिया इसके बाद होनी है किस तरह से तैयारिया और चल रही है इस एतिहासिक शौपत ग्रहड समारों की जो समाज के बड़े बड़े नेता है बड़े लोग है जो बड़े परिश्चिड लोग है और लगाता तयारी चल लगे और बड़कार कर इसकाना चुझ अब ही जितने भी बीज़पी के नेता और सहयोगी दल है वो मिल चुके है राजवपाल से और आट बजे सीयम योगी भी राज्यपाल से मिलने पहुत सकते हैं इस पर क्या कुछ खबरे हैं और जो पर जाएंगे और जो फिक्रिया वो शुरू हो जाएगी इसके बार कल सपर्देशन समारों होगा उसे मुक्वंति की रूप में दूसरे डारे कल की सुरूबाट करेंगे अगर बात किया जए गौरो इस बार के मंत्री मंडल की तो इस बार के मंत्री मंडल में महिलाओ को भी कई एहम जुम्मेदारिया दी जा सकती कौन-कौन से प्रमुक चहरे महिलाओ के हैं जो जिनका नाम अभी तक सामने आ पा रहा है सबसे बाला कुछ जो प्रिशन रहेगा कि कौन मना जाएगा तो तू तर बता रहे हैं कि जो के सब्सक्रा मौर रहे हैं और जिनने सर्मा है जोनों ही बने बने रहें कि अपने हुए विधायकों को सीम ने अपने अवास पर कर चाय के लिए भी बुलाया है उसको लेकर क्या कुछ अपडेशन है कि अनिन इसमय मंतरी कि जो कि राज मंटरी होंगे तरफिम इसलगी शना हैं मुक वंपंधि यह इसा जो कि कर्दा की एंड्या ने चुना उखाया तो अविधागी के आंप जो कि अधनल जो कि आव चुछ रूप होँए और कल मुकवंति कुछ गुप म तो इन लोगों ने भी गड़ी मेहनत की है दो हजर बाइस विधान सबाच राव में भारती जन्ता पार्टी के साथ मिलकर इनको क्या कुछ बड़े जिम्मेदारी देने के कुछ ख़बर सामने आ रही है। जब चुकि उन्हों साथ दिया है और उनके विराइन की पार्टी पार्टी तो इस रूप से यहां उनको भी पुमका टिया जाएगा। जब चुकि उनकारी के बहुत बहुत धन्यवाद आपका गरफ लखनों के इकाना स्टेडियम में शपत ग्रहड समारों को लेकर तयार या पूरी हो चुकी है। योगी मंत्री मंडल 2.0 के लिए चहरे को लेकर अंती मोहर लग चुकी है। वही शपत ग्रहड को लेकर पूरे स्टेडियम को दुलहन की तरह सजाया जा रहा है। कहते हैं दिल्ली का रास्ता यूपी से होकर जाता है। भार्ती अजन्ता पाटी ने यूपी का केला तो फते कर लिया है और अब उसकी नजर 2024 में होने वाले लोक सभच्चुना उपर है। इसी को देखते हुए उत्तर प्रदेश के नए मंत्री मंडल के गठन की तयारी को लेकर दिल्ली में खूब मंथन हुआ। सूत्रों की माने तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के सामने योगी मंत्री मंडल 2.2 में शामिल होने वाले नए चेहरों को लेकर विचार किया गया ऐसा माना जा रहा है कि योगी की नाई टीम में स्वतंत्र देव सिंग, नंद गोपाल नंदी, सूर्य प्रताप शाही, सतीश महाना, व्रजेश पाठक, रमापति शास्त्री, अपड़ना यादप, अधिती सिंग, दया शंकर, सिधात नाथ सिंग, आशितोष टंडन और पंक जिसिन शामिल हो सकते हैं, नाई टीम में होगा कौन-कौन, स्वतंत्र देव सिंग, नंद गोपाल नंदी, सूत्र, सूर्य प्रताप शाही, सतीश महाना, व्रजेश पाठक, रमापति शास्त्री, अपड़ना यादव, अधिती सिंग, दया शंकर सिंग, सिधात नाथ पंकत सिंग, नाय मंत्री मंदल के लिए भारतिय जंता पाटी ने 12 राज्यों के मुख्य मंत्रियों को नियोता दिया है, इस सूची में गुजरात के सियम, भूपेंद्र पटेल, हर्याना के सियम, मनुहरलाल खटर, मद्रप्रदेश के सियम, शिवरात सिंग चोहान, दबिस्वास सर्मा, अरुनाचल के सियम, पेमा खांडू, त्रिपुरा के सियम, विपलव देव, हिमाचल प्रदेश के सियम, जेराम ठाकोर, उत्राखंड के सियम, पुश्कर सिंग धामी, मडीपुर के सियम, एंग वीरेन सिंग और गोवा के सियम, प्रमोध सावन्त शाम को शामिल करने का इंविटेशन भीज़ा गया है इसमें टाटा ग्रूप अंबाने ग्रूप आदित बिर्ला ग्रूप अडानी ग्रूप महिंद्रा गूप आईटी सी ग्रूप पेपसिको हिंदुस्तान यूनिलिवर ग्रूप फ्लिपकार्ट और आईजील ग्रूप भी शाम करताओं को भी बुलाया गया है विदान सबस्चुनाफ के नतीजे आने के बाद जुसका सब लोग बेसबरी से उतजार कर रहे थे वो घड़ी अब आ चुकी है योगिया रितिनाद की तास पोशी के लिए लखनव के अटल बिहारी बाचपेई स्टेडियम में खास तैयार की गई है यहां करीब सत्तर हजार लोगों के बैठनी की भी व्यवस्था की गई है शपत वहन समारों के मत्य नजर एअपोर्ट से इकाना स्टेडियम के बीच के रास्ते और स्टेडियम में सजवावट भी की गई है वहीं बीजेबी दफ्तर को भी सजवाया गया है अब देखना यह है कि योगी की नई टीम कितने जोश और खरोश के साथ काम करती है और 2024 के लोग सभाचुनाओं में जीट का दावा ठोक सकने में दमखम दिखा सकती है सूबे के कारवाहक मुख्यमंत्वी योगी आदितनाथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्वी के तोर पे फिर एक बार सपत लेंगे वो तमाम विधायक जो चुनाव जीत कर आए हैं और साथी साथ मंत्वी मंडल में समलित होने वाले वो तमाम मंत्वी सपत लेंगे और इस सपतगुhin का रिक्रम को लेकर पूरे स्टेडियम को सजा दिया गया है जहां आप देख सकते हैं कि पोस्टर से पूरे पट दिये गया है दिवालों को साथी साथ जो एकाना स्टेडियम और एरपोर्ट को जोड़ने वाले वास्ते हैं इसको पूरे दुलहन की तवा सजाए गया हो अब पच्पन हजाव लोगों की बैठने के इंतिजमात हैं और साथी साथ और स्थाई बैठने के इंतिजमात भी किये जाएंगे कैमरमेन दीपक के साथ रिभांसू प्राइम टीवी लखनव रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए जुल्ध हाजर होंगे आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार